हे मेरा पिता, अब मी तेरा पास ओनू छों, और दुनिया मा रौंद ही मी यों बातों ते बोनू छों, ताकि जन खुशी मी ते होनी चे, उननी उन ते भी भौध खुशी हो, और मीन तुमर वचन उन ते सुना याली, इले दुनिया का लोगुन उन बटी बैर कहे रहे, किले पुर्ष्ट सैथान बटी बचाय के रखा, और जन मी इन दुनिया को निचों, तन्नी उन भी इन दुनिया का निचिकुत तुमार वचन सच चे, इले अपना वैही सच्चा वचन का द्वारा तुम उन्ते पवित्र कहा, और जन तुम उन मी दुनिया में भेज़गी ह知道, कि हे पिता मी सिर्फ यों खुणे ही ना बलकिन उं खुणे भी प्रात न कनू छों जोकि उंका वचनों ते सूनी के मी पर विश्वास कर दिन। ताकि उंस सभ्या का सभी एक होई जा। हे मेरा पिता जन तुम मी मा छां और मी तुम मा छों तनी उंस भी हमां बण्या रहा। ताकि दुनिया का लोग विश्वास कह रहां कि तुम उन्ही मीते भीजी चे। और जन आदर समान तुम मीते देई वोई मिन उंते दियाली। ताकि जन हम दुई एक छां तनी उबही एक होए जा अर मी उमा छों अर तुम मी मा छां ताकि उब पूरी तरों से एक होए जा अर यू देखी के दुनिया का लोग जानी जाला कि तुमन ही मीतें भेजीच अर जन तुमन मी बटी प्रेम कहरी उननी उन बटी भी प्रेम कहरी हे मेरा पिता मी चान दुछों की जू लोग तुमुन मी मा सौप्याँ छीन उभी मेरा दगड़ा मा उख रा जख मी रॉल ताकि दुनिया की शुरुआत से पहले तुमुन मी बटी प्रेम कहरी के जू आदर सम्मान मी ते देई वो ये ते उदेख सेका हे मेरा धर्मी पिता दुनिया का लोगुन तुम ते निपच्छाणी पर मी तुम ते पच्छाण दुछों और योँन लोगुन भी जाने आली कि तुम्मुन ही मी ते भेजी चे अर मिन तुम्हार वारमा उते बताए अर अगने भी उते बतोणू रोलू कि लेकि जु प्रेम तुम्हुन मी बटी कहरी वुई प्रेम उम बन्यू रो अर मी भी उम बन्यू रोू।